Russia के Ukraine invasion के बाद फरवरी 2022 से ग्लोबल लेवल पर फूड सप्लाई चेन इतनी डिसरप्ट हो गई कि वर्ल्ड लेवल पर एक food crisis आ गया, जिसे रिजॉल्व करने के लिए यूनाइटेड नेशंस और टर्की ने ब्लैक सी बॉर्डर करने वाले नेशंस Russia और यूक्रेन के बीच फूड ग्रेन से रिलेटेड एक डील ब्रोकर करवाई, जिसे कहा जाता है the Black Sea Grain Initiative. अब स्पेसिफिकली बात करें इस initiative के प्रोविजंस के बारे में तो जुलाई में ब्रोकर्ड ये initiative ऑलमोस्ट 120 दिनों तक यानी कि नवंबर तक वैलिड था, जिसके अंडर यूक्रेन जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट वीट, मेज, सनफ्लावर और रेप सीड ऑयल एक्सपोर्टर है, वो ब्लैक सी के 3 मेजर पोर्ट्स ओडेसा, यूजनी और चोर्नोमोर्स्क के थ्रू अपने फूड ग्रेन्स एक्सपोर्ट कर सकता था, वो भी बिना Russia के इंटरफेरेंस या ऑब्जेक्शन के। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या Black Sea Grain Initiative से ग्लोबल लेवल पर फूड सिक्योरिटी के इश्यूज रिजॉल्व हुए हैं? तो इसका जवाब है हाँ, क्योंकि UN Office for Coordination of Humanitarian Affairs के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट 10 मिलियन टन ग्रेन्स अभी तक एक्सपोर्ट हो चुके हैं, जो डायरेक्टली ह्यूमैनिटेरियन पर्पस को सर्व कर रहे हैं। सेकंड, इस initiative की वजह से ग्लोबल लेवल पर सप्लाई चेन डिसरप्शन और फूड होर्डिंग की वजह से जो प्राइसेस बढ़ रहे थे, अब वो प्राइसेस कंटिन्यूसली डिक्लाइन हो रहे हैं, जिसका मतलब है कि इंटरनेशनल लेवल पर फूड inflation अब कंट्रोल में है। Third, already climate change, poverty और फूड शॉर्टेज जैसी सिचुएशन से हिट अफ्रीकन और mid, Middle East Asian countries जैसे कि यमन, उनके लिए ये एक initiative एक लाइफ सेविंग initiative है, क्योंकि ये कंट्रीज मोस्टली Russia और यूक्रेन के एक्सपोर्ट्स पर ही डिपेंडेंट थी। However, Black Sea Grain Initiative के कुछ लिमिटिंग फैक्टर्स भी हैं, जो ये है कि 44% ऑफ द shipments अभी तक high income countries जैसे कि Italy और Spain के पास पहुंची हैं, while 30% upper middle income countries जैसे चाइना ने रिसीव की है। अब फाइनल सवाल ये है कि आखिर Black Sea Grain Initiative news में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली सस्पेंशन के बाद Russia ने इस initiative को एक बार फिर से रिवाइव किया है, जिससे।